हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. और दोस्तों आज हम बात करेंगे इंजेक्शन injectiphos के बारे में कि किस कंपनी का प्रोडक्ट है, पशुओं में किन किन बीमारियों में आप इस इंजेक्शन का यूज़ कर सकते हैं, पशुओं में इस इंजेक्शन को लगाने की डोज क्या है। तो इस इंजेक्शन से रिलेटेड पूरी जानकारी दोस्तों आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो सबसे पहले जो दोस्त मेरे चैनल पे नए आए हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं ताकि भविष्य में आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन दोस्तों आपको मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों इंजेक्शन injectiphos जाइडस कंपनी का एक बहुत ही शानदार प्रोडक्ट है। दोस्तों सबसे पहले बात अगर हम इस इंजेक्शन के अगर साल्ट की करें तो इस इंजेक्शन में जो साल्ट डाला गया है वो है butaphosphan and cyanocobalamin. दोस्तों butaphosphan इस इंजेक्शन में पर एमएल में 100 mg डाला गया है और Cyanocobalamin पर एमएल में 0.5 mg डाला गया है। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कि पशुओं में किन किन बीमारियों में आप इस इंजेक्शन का यूज कर सकते हैं। दोस्तों पशुओं में पार्चुरेशन से पहले या पार्चुरेशन के बाद मेटाबॉलिक डिसऑर्डर की जितनी भी समस्याएं हैं, चाहे Milk fever है, डाउनर काउ सिंड्रोम है, पोस्ट पार्चुरेंट हीमोग्लोबिन्यूरिया है, कीटोसिस है, अजोचूरिया है या पोस्ट पार्चुरेंट हीमोग्लोबिनीमिया है, इनमें से अगर पशु को कोई भी प्रॉब्लम हो गई है तो उस कंडीशन में आप इंजेक्शन injectiphos का इस्तेमाल पशु में कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों पशुओं में Pica नाम की बीमारी में भी इस इंजेक्शन का यूज पशु में किया जाता है। इसके अलावा दोस्तों पशु में अगर स्ट्रेस हो गया है कि जिसकी वजह से पशु अच्छे से खा पी नहीं रहा है, पशु में कमजोरी आ गई है, तो उस कंडीशन में भी आप इस इंजेक्शन का यूज पशु में कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों पशुओं में घातक बैक्टीरियल disease में जैसे हिमोरेजिक सेप्टिसीमिया है, ब्लैक क्वार्टर है, ट्यूबरक्लोसिस है, ब्रुसलोसिस है, जब ये बीमारियां पशु में हो जाती हैं तो इन बीमारियों से रिकवरी के टाइम जब पशु रिकवरी कर रहा होता है तो बहुत दिनों तक रिकवरी के टाइम पशु खाना पीना अपना शुरू नहीं करता और पशु में बहुत ज़्यादा कमजोरी आ जाती है, तो उस कंडीशन में भी आप इंजेक्शन injectiphos का इस्तेमाल पशु में कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों पशुओं में कई बार मल्टीविटामिन डेफिशिएंसी की वजह से या मिनरल डेफिशिएंसी की वजह से पशु में बहुत ज़्यादा कमजोरी आ जाती है, जिस वजह से पशु में कुपोषण की स्थिति हो जाती है, तो उस कंडीशन में भी आप इस इंजेक्शन का यूज पशुओं में कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों जो ज़्यादा मालभार ढोने वाले जो पशु हैं जैसे बैल, घोड़ा, खच्चर आदि, उनमें क्या होता है कि बहुत दिनों के बाद ज़्यादा काम ले लेने की वजह से लैक्टिक एसिड मसल में जनरेट हो जाता है, जिस वजह से पशु की जो मसल है वो डीजनरेट हो जाती है और पशु चलने फिरने में दिक्कत करता है और उठने बैठने में दिक्कत करता है। अगर उस तरह की स्थिति पशु में अगर है तो उस कंडीशन में भी आप इंजेक्शन injectiphos का इस्तेमाल पशु में कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों पशु में हाइपोफॉस्फेटेमिया हो गया है या बबेसियोसिस की स्थिति है, हीमोचोरिया कंडीशन है या पशु में पोस्ट पार्चुरेंट हीमोग्लोबिनीमिया नाम की बीमारी हो गई है, तो इन सभी बीमारियों में होता क्या है दोस्तों कि पशु में ज़्यादा ब्लड लॉस हो जाने की वजह से पशु में खून की कमी हो जाती है और पशु बहुत ज़्यादा कमजोरी फील करता है। अगर इस तरह की पशु में स्थिति हो गई है दोस्तों कि पशु बहुत ज़्यादा कमजोरी फील कर रहा है, पशु में खून की कमी हो गई है, पशु खाने पीने में दिक्कत कर रहा है, तो उस कंडीशन में भी आप इंजेक्शन injectiphos का इस्तेमाल पशु में कर सकते हैं।
इसके अलावा दोस्तों पशुओं में नर्वस डिसऑर्डर की समस्याओं में, चाहे मेनिंजाइटिस कंडीशन पशु में हो गई है, चाहे इंसेफेलाइटिस कंडीशन पशु में हो गई है, तो उन सभी बीमारियों में भी दोस्तों स्ट्रेस को खत्म करने के लिए आप इंजेक्शन injectiphos का इस्तेमाल पशु में कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों पशुओं में सेप्टिसीमिया की अगर कंडीशन है या टॉक्सिसिटी की अगर कंडीशन पशु में हो गई है तो उस कंडीशन में भी सपोर्टिव ड्रग्स के रूप में आप इंजेक्शन injectiphos का इस्तेमाल पशु में कर सकते हैं। दोस्तों इंजेक्शन injectiphos एक प्रेगनेंसी सेफ इंजेक्शन है। गाभिन पशुओं में भी आप इस इंजेक्शन का यूज पशुओं में कर सकते हैं। और दोस्तों इंजेक्शन injectiphos एक मल्टी डोज वाइल है, लगातार तीन से पाँच दिन भी आप इस इंजेक्शन का यूज पशु में कर सकते हैं। तो दोस्तों अब बात करते हैं कि पशुओं में कितने एम एल डोज आप इस इंजेक्शन की यूज कर सकते हैं। दोस्तों जो बड़े जानवर हैं जैसे गाय, भैंस, घोड़ा आदि, उनमें आप 10 से 25 एम एल आप इस इंजेक्शन का यूज कर सकते हैं। इसके अलावा सिप गोट में आप ढाई एम एल से लेके आठ एम एल तक इस इंजेक्शन का यूज कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों जो लैम्ब है, जो भेड़ के जो छोटे बच्चे होते हैं, उनमें दो से पाँच एम एल और पिग के केस में आप ढाई एम एल से लेके दस एम एल तक आप इस इंजेक्शन का यूज कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों डॉग के केस में पॉइंट फाइव से लेके पाँच एम एल तक आप इस इंजेक्शन का यूज कर सकते हैं और कैट के केस में पॉइंट फाइव से लेके पॉइंट फाइव एम एल से लेके दो एम एल तक आप इस इंजेक्शन का यूज कैट में भी कर सकते हैं। दोस्तों इंजेक्शन injectiphos बहुत ही सस्ता और बहुत ही रिजल्ट ओरिएंटेड इंजेक्शन है। जब भी हम पशु में इस इंजेक्शन का यूज करते हैं तो बहुत ही शानदार रिजल्ट पशुओं में हमें इसके देखने को मिलते हैं। दोस्तों इसी इंजेक्शन के अदर साल्ट जो आपको मार्केट में अवेलेबल है, आपने injectiphos use करना है, अवेलेबल नहीं है, तो उस कंडीशन में आप इंजेक्शन catosal, इंजेक्शन synkomet या इंजेक्शन मेटफॉस भी इस इंजेक्शन की जगह आप यूज कर सकते हैं। तो उनमें भी सेम ही साल्ट है और वो इंजेक्शन भी सेम ही काम करते हैं। तो I hope दोस्तों कि आपको मेरी ये जानकारी पसंद आई होगी। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में नए टॉपिक और उसकी full information के साथ।